Hello students, welcome to study 24 Udaipur. आज के इस वीडियो में हम अवमूल्यन का जे वक्र प्रभाव क्या होता है उससे आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अवमूल्यन का जे वक्र प्रभाव जो है उसको पढ़ने से पहले हम भुगतान शेष जो है उसमें अगर असंतुलन की समस्या है तो उसमें समायोजन करने के लिए, एडजस्टमेंट करने के लिए एक विधि है जिसको मार्शल लर्नर शर्त कहा जाता है या एलास्टिसिटी अप्रोच, लोच विधि भी कहा जाता है। इसके अंतर्गत क्या होता है कि भुगतान असंतुलन की समस्या को दूर करने के लिए कोई देश क्या करता है, अवमूल्यन, डीवैल्यूएशन की जो नीति है उसको अपनाता है। और अवमूल्यन से एक तरह से क्या होता है, कीमत प्रभाव। कीमत प्रभाव का मतलब जब कोई देश भुगतान असंतुलन की समस्या को दूर करने के लिए जो घरेलू मुद्रा है, अपने देश की जो मुद्रा है उसका अगर अवमूल्यन करता है, इसका मतलब हो गया कि जो उसके आयात हैं उसकी कीमतें बढ़ जाएगी, आयात महंगे हो जाएंगे, जबकि जो निर्यात होते हैं उसकी विदेशी कीमतें क्या हो जाती हैं, कम हो जाती है, मतलब निर्यात सस्ते हो जाते हैं और आयात महंगे हो जाते हैं। और इससे उसके पास में विदेशी मुद्रा की मात्रा बढ़ती है, जिससे वो क्या कर सकता है, भुगतान शेष में, बैलेंस ऑफ पेमेंट में अगर असंतुलन की स्थिति है तो उसको संतुलित करने के लिए ये नीति वो एक तरह से अपनाता है। उसका समायोजन करने के लिए, भुगतान शेष में समायोजन करने के लिए कोई देश क्या करता है, अवमूल्यन की नीति को अपनाता है। अब देखिए मार्शल लर्नर शर्त जो है वो क्या कहती है, आयात और निर्यातों की मांग की जो कीमत लोच होती है उसके ऊपर डिपेंड करेगा कि वो अवमूल्यन की जो नीति है वो सफल होगी या नहीं होगी। अवमूल्यन नीति की जो सफलता होती है वो किसके ऊपर निर्भर करेगी, आयात और निर्यातों की मांग की लोच किस प्रकार की है। मार्शल लर्नर शर्त क्या कहती हैं कि अगर आयातों और निर्यातों की लोच दोनों का जो योग है अगर वो एक से अधिक होता है, इकाई से अधिक होता है, तब भी क्या होगा, अवमूल्यन एक तरह से सफल होगा। अवमूल्यन की सफलता के लिए मार्शल लर्नर शर्त क्या कहती हैं, आयात और निर्यातों की जो मांग की लोच है उन दोनों का जो योग है वो क्या होना चाहिए, एक से अधिक होना चाहिए, तभी अवमूल्यन की नीति क्या होती है, सफल होगी। लेकिन अगर इन दोनों का जो योग है अगर वो एक से कम होता है तो ऐसी स्थिति में अवमूल्यन की जो नीति है वो सफल नहीं होगी। मतलब सफल नहीं होगी, इसका मतलब क्या हो गया, उस देश का जो भुगतान संतुलन है वो और ज्यादा बिगड़ेगा। भुगतान संतुलन को सुधार करने के लिए क्या जरूरी है, आयात और निर्यातों की मांग की जो लोच है वो इकाई से अधिक होना चाहिए। और अगर इन दोनों का योग एक के बराबर होता है तो इस स्थिति में क्या होता है, जो अवमूल्यन की नीति है उसका भुगतान शेष के ऊपर, बैलेंस ऑफ पेमेंट के ऊपर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। अगर आयातों और निर्यातों की मांग की लोच का योग अगर एक के बराबर होता है, योग एक के बराबर है तो उसका कोई प्रभाव नहीं पड़ता है बैलेंस ऑफ पेमेंट के ऊपर। तो बैलेंस ऑफ पेमेंट में अगर असंतुलन की समस्या है तो उसकी जो सफलता है, अवमूल्यन की सफलता है जो वो कब होगी, जब आयात और निर्यातों की मांग की लोच क्या होती है, इकाई से अधिक होती है। ये तो हमारी मार्शल लर्नर शर्त है जिसको हमने एक बार शॉर्ट में देख लिया है। अब देखिए जे वक्र प्रभाव जो है वो एक तरह से क्या बताता है, रूप से अगर हम अल्पकाल की बात करते हैं तो जब कोई देश अवमूल्यन की नीति को अपनाता है तो अवमूल्यन की नीति से क्या होता है, उस वस्तु की जो घरेलू कीमतें हैं, आयातों की जो घरेलू कीमतें हैं वो बढ़ जाती हैं, जिससे आयातों क्या होंगे, कम हो जाएँगे, लेकिन निर्यातों की कीमतें कम होने से निर्यात क्या होंगे, बढ़ेंगे। लेकिन ये जो प्रभाव होता है, अवमूल्यन का जो प्रभाव होता है वो तुरंत नहीं होगा, उसमें क्या होता है, कुछ टाइम लगता है, समय लगता है। जो उपभोक्ता हैं, उत्पादक हैं, उनको अपनी जो नई स्थिति है, अवमूल्यन के कारण जो स्थिति उत्पन्न हुई है उसका समायोजन करने के लिए क्या होगा, उनको कुछ टाइम लगेगा। अब देखिए अल्पकालीन समय की बात करते हैं तो अर्थशास्त्रियों का मानना है कि जो अल्पकालीन समय है उसमें मांग और पूर्ति की जो लोचें होती हैं, लोच, ठीक है, इलास्टिसिटी जो है वो एक तरह से क्या होती है, आयात और निर्यातों की जो लोच है वो अल्पकालीन समय में क्या होती है, एक तरह से कम होती हैं। और इसी कारण से क्या होता है, अल्पकालीन समय में आयात और निर्यातों की मांग की लोच अगर कम होती है तो ऐसी स्थिति में जो बैलेंस ऑफ पेमेंट है, भुगतान संतुलन है, उसमें सुधार नहीं होगा, वो और ज्यादा बिगड़ेगा। भुगतान संतुलन की जो सुधार की हम बात कर रहे हैं उसमें सुधार कब होगा, उसके लिए क्या जरूरी है कि मांग और पूर्ति की लोच क्या होनी चाहिए, अधिक होनी चाहिए। और मांग और पूर्ति की जो लोच है, ठीक है, वो जो है अधिक कब होती है या इकाई से अधिक की हम बात करते हैं वो कब होगी, दीर्घ काल में होती है। अल्पकाल में तो क्या होती है, कम होती हैं, और दीर्घ काल में क्या होगी, ज्यादा होगी। तो जे वक्र प्रभाव एक तरह से क्या कहता है कि अल्पकालीन समय में आयात और निर्यात की मांग की लोचें कम होती हैं, जिसके कारण से क्या होता है, अल्पकाल में उस देश का जो भुगतान संतुलन है उसमें सुधार नहीं होता है, वो एक तरह से क्या होता है, और ज्यादा बिगड़ता है। अगर कोई देश अवमूल्यन की नीति को अपनाता है तो अल्पकाल में उसका जो भुगतान शेष है, बैलेंस ऑफ पेमेंट है, वो एक तरह से क्या होगा, और ज्यादा बिगड़ेगा। ज्यादा बिगड़ने का मतलब क्या हो गया, उसका जो घाटा है वो एक तरह से क्या होगा, बढ़ेगा। लेकिन ये जो घाटा है वो लंबे समय की अगर हम बात करें, अल्पकालीन समय में तो क्या होगा, घाटा बढ़ेगा, लेकिन दीर्घकाल में अगर हम देखेंगे तो धीरे धीरे क्या होगा, अवमूल्यन की नीति की सफलता होगी। मतलब सफलता का मतलब क्या हो गया, जो उसका बैलेंस ऑफ पेमेंट है वो घाटा है, घाटे की स्थिति से क्या होगा, उसमें अनुकूल मतलब अधिक के सरप्लस की स्थिति में आएगा। लेकिन कब आएगा ये, दीर्घकाल में आएगा। और इसी कारण से क्या होता है, ये जो वक्र हमारा बनता है वो किस आकार का बनता है, जे आकार का बनता है। मतलब जो ये हमारा जैसे इधर हमने घाटा ले लिया भुगतान संतुलन में और इधर हमने आधिक्य ले लिया, सरप्लस ले लिया। तो जब कोई देश अगर अवमूल्यन की नीति को अपनाता है तो अवमूल्यन की नीति से क्या होता है, प्रारंभ में अल्पकालीन समय में तो क्या होगा, घाटा जो होगा वो बढ़ेगा, लेकिन एक समय बाद में ये जो घाटा होता है वो धीरे धीरे क्या हो जाता है, कम हो जाता है। फिर एक स्थिति ऐसी आएगी जिसमें भुगतान संतुलन संतुलन की स्थिति में आ जाएगा और उसके बाद में धीरे धीरे क्या होता है, आधिक्य की स्थिति आ जाती है, सरप्लस की स्थिति आ जाती है। और अवमूल्यन के कारण ये जो हमारा आकार है, वक्र का आकार, वो किस प्रकार का बना है, जे आकार का। इसीलिए इसको एक तरह से क्या कहा जाता है, अवमूल्यन का जे वक्र प्रभाव कहता है। जे वक्र प्रभाव का मतलब क्या हो गया कि जब कोई देश अवमूल्यन की नीति को अपनाता है तो अवमूल्यन की नीति की जो सफलता है वो कब होती है, दीर्घकाल में होती है। अल्पकाल में तो क्या होगा, अवमूल्यन की नीति से जो बैलेंस ऑफ पेमेंट का जो घाटा है वो क्या होता है, बढ़ता जाता है। लेकिन फिर दीर्घकाल में क्या होगा, उसमें सुधार होगा। ठीक है, इसको समझने के लिए हम एक डायग्राम जो है उसका यूज करते हैं। देखिए प्रारंभ में अगर हम देखें तो हमारा जो ये ओ एक्स अक्ष है, इधर हमने समय लिया है, और ये जो ओ वाई अक्ष है इसमें हमने नीचे वाले भाग में घाटे को दर्शाया है, बैलेंस ऑफ पेमेंट जो है भुगतान संतुलन उसका घाटा है, और ऊपर वाले भाग में एक तरह से भुगतान संतुलन में जो आधिक्य की स्थिति है उसको हमने दिखाया है। अब देखिए कोई देश क्या करता है, इस टी समय में अगर अवमूल्यन की नीति को अपनाता है तो जब किसी देश के द्वारा टी समय में अवमूल्यन की नीति को अपनाया जाता है तो उससे क्या होता है, प्रारंभिक समय में, अल्पकालीन समय में तो क्या होता है, उसका जो घाटा है वो बढ़ता जाता है। और डी बिंदु के बाद में अगर हम देखें तो भुगतान शेष में जो घाटा है वो और अधिक तेजी से बढ़ता जाता है। लेकिन टी समय से टी वन समयावधि की अगर हम बात करें तो इस टी वन समयावधि के बाद में क्या होता है, अवमूल्यन की नीति का जो प्रभाव है वो निरंतर रहता है और भुगतान संतुलन में जो घाटा है वो धीरे-धीरे क्या हो जाता है, कम हो जाता है। इसलिए हमारा जो ये वक्र है वो ऊपर की ओर आता है, मतलब ये जो भुगतान शेष है वो टी टू समयावधि में क्या होता है, संतुलन की स्थिति में आ जाता है। और उसके पश्चात जब मार्शल लर्नर की जो शर्त है वो संतुष्ट होती है, ठीक है, मार्शल और लर्नर की जो शर्त है वो क्या है हमारी, कि जो आयात और निर्यातों की मांग की लोच है वो अगर एक से अधिक होती हैं तो ऐसी, और एक से अधिक कब होती हैं, दीर्घकाल में, तो इस स्थिति में अवमूल्यन की नीति से क्या होगा, उस देश का जो भुगतान संतुलन है वो क्या होगा, सरप्लस में आ जाएगा। और हमारा जो वक्र है वो इस ओ एक्स अक्ष से ऊपर की ओर आ जाता है, ठीक है। जो क्या दर्शा रहा है, बैलेंस ऑफ पेमेंट जो है वो पहले तो क्या था, इस टी से टी टू समयावधि यहाँ तक तो क्या था, घाटे की स्थिति में था, लेकिन उसके बाद में क्या आ गया, ये आधिक्य सरप्लस की स्थिति में आ गया है। तो ये जो आकार है वो जे की तरह बनता है, इसलिए इसको एक तरह से हम क्या कहते हैं, जे वक्र प्रभाव कहते हैं। और देखिए यहाँ पे एक बात ध्यान रखनी है कि मार्शल और लर्नर की जो शर्तें हैं अगर वो संतुष्ट नहीं होती हैं तो इस स्थिति में क्या होगा, इस टी टू समयावधि के बाद में ये जो वक्र है अवमूल्यन की नीति के अपनाने के कारण इसका जो आकार है वो इस एक्स अक्ष के समानांतर हो जाएगा, इस तरीके से बन जाएगा, ठीक है। प्रारंभ में घाटा था, धीरे धीरे घाटे में कमी हुई है और फिर ये इसके समानांतर बन जाएगा। लेकिन जब मार्शल लर्नर की शर्त संतुष्ट होती है तो इसका जो आकार है वो कैसा होगा, जे आकार का बनेगा। तो ये हमारा है जे वक्र प्रभाव, ठीक है। अवमूल्यन की नीति जब अपनाई जाती है किसी देश के द्वारा तो अवमूल्यन की नीति का उस देश के बैलेंस ऑफ पेमेंट पर, भुगतान संतुलन पर क्या प्रभाव पड़ता है, भुगतान संतुलन में जो असंतुलन की स्थिति है, घाटा है, उस घाटे को, डेफिसिट को कैसे दूर होता है, सरप्लस में कैसे आता है, उसी को स्पष्ट करता है। और ये मुख्य रूप से जो मार्शल लर्नर की जो शर्त है वो मुख्य रूप से जो विकसित देश हैं, जो डेवलप कंट्रीज हैं उनके लिए, ठीक है। लेकिन जो अंडर डेवलप कंट्रीज हैं, जो विकासशील देश हैं, वहां पर भी ये जो स्थिति है वो लागू हो सकती है। तो आज के वीडियो में हम इतना ही पढ़ेंगे, नेक्स्ट वीडियो में आगे हम दूसरा टॉपिक और डिस्कस करेंगे।